पार्टी ने तो 20 परसेंट कह दिया कि कम से कम 20 तो देंगे। अब आप भी थोड़ी सहृदयता दिखाइए, थोड़ा बड़ा दिल दिखाइए और आप ये कहिए कि हम आगामी लोकसभा के चुनाव में UTTAR PRADESH में तो कम से कम 33 प्रतिशत महिलाओं को टिकट देंगे।
ब्रजेश जी, हमने कहा ही नहीं है, हमने ऊंचे मापदंड स्थापित किए हैं। आज देश का जो नेतृत्व है, राष्ट्रपति वो महिला है और UTTAR PRADESH जिसमें हम बैठकर आज की बहस को गंभीरतापूर्वक आगे बढ़ा रहे हैं, वहां भी राज्यपाल महिला ही है। दूसरी बात रही संगठन की, तो देश की राजनीति में पहली बार किसी राजनीतिक दल ने अपने संगठन के पदाधिकारियों में 33% का आरक्षण महिलाओं को न केवल निश्चित किया, बल्कि उनकी सुनिश्चितता भी पूरे देश के अंदर हर राज्य में और केंद्र की संगठन में करा कर दिखाई है। अभी भारतीय जनता पार्टी ने अपने जिलाध्यक्षों की सूची जारी की है। पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने लगभग 6 महिला जिला अध्यक्ष बनाकर दिखाए हैं। और जिस बात की आप कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, वो बात तभी सामने आई जब देश में महिला आरक्षण सुनिश्चित हुआ। ये महिला आरक्षण भारतीय जनता पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में शामिल किया था और इसी घोषणा पत्र के आधार पर भारतीय जनता पार्टी ने राज्यसभा और लोकसभा दोनों में पारित करा के इसे सुनिश्चित कराया है। निश्चित रूप से महिलाओं को और अधिक सशक्तिकरण देने के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं और मुझे लगता है कि जब टिकटों की घोषणा होगी तो आपको अप्रत्याशित रूप से बेहतर सूचनाएं मिलेगी।
जी, आपने अभी कहा कि 75 जिलों में हमने 6 महिलाओं को जिला अध्यक्ष बनाया, ये अचीवमेंट है ये आपका?
नहीं, आप और जरा राजनीतिक दलों की सूची तो देखिए ब्रजेश भाई, वहां महिला जिलाध्यक्षों की
भाई आपने कहा कि नैतिकता का उच्च मापदंड हमने स्थापित किया, तो हम तो आपको वहीं से काउंट करते हैं जो आपने बताया।
नहीं, आप वहीं से काउंट कीजिए, लेकिन आप UTTAR PRADESH के अंदर जो राजनीतिक दल हैं उनसे भी तो कंपेयर करेंगे ना।
हम्म
वहां एक भी जिला अध्यक्ष महिला की सूची खोजने से भी मिलना मुश्किल है। ऐसे पॉलिटिकल स्टेट में भारतीय जनता पार्टी आगे आई और पूरे पूरे जिले की कमान महिला नेतृत्व को दी है। ये एक बड़ी बात है। हम निश्चित रूप से आगे बढ़ रहे हैं और आप विश्वास कीजिएगा कि जब लोकसभा
जी, क्या आप इस बात का वायदा कर सकते हैं कि आगामी चुनाव में आप कम से कम 30 प्रतिशत टिकट लोकसभा में, कम से कम UTTAR PRADESH में आप महिलाओं को देंगे? क्या आप ये कमिटमेंट कर सकते हैं? मैं टिकट की बात कर रहा हूं, संगठन की नहीं।
नहीं, मैं ब्रजेश भाई देखिए, मैं पार्टी का प्रवक्ता हूं। पार्टी जिस नीति को घोषित करेगी उसी को मैं बता सकता हूं। मैं इस स्थिति में नहीं हूं कि मैं आपके साथ कोई कमिटमेंट कर पाऊं, लेकिन निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से बढ़ रही है, भारतीय जनता पार्टी के इनर सर्कल में जिस प्रकार के विचार आ रहे हैं, मुझे लगता है कि जो आपकी भावनाएं होंगी निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी की सूची को देखकर प्रसन्नता होगी आपको।
Samajwadi party ने कहा कम से कम 20 परसेंट तो देंगे और पिछड़ों, दलित और अल्पसंख्यकों को पहले देंगे।
ये बात से आप राजनीतिक दबाव महसूस कर रहे हैं?
नहीं, देखिए, कहना अलग बात है। हमने देखा UTTAR PRADEsh के अंदर अभी चुनाव हुए थे, एक राष्ट्रीय पार्टी ने कहा था कि हम इतने प्रतिशत महिलाओं को टिकट दे के दिखा रहे हैं, उन्होंने दिखाने का बड़ा प्रोपोगंडा किया, लेकिन अगले चुनाव में वो क्या हुआ, वो प्रोपोगंडा खत्म हो गया। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी ने अगर निश्चित किया था कि अपने संगठन के अंदर 33% महिलाओं की भागीदारी सुनिश्चित करेंगे, तो लगभग 16 साल पहले हमने तय किया था और आज तक हम उसको करते चले आ रहे हैं।
जी देखिए, कोई हारे या जीते, लेकिन मैं एक चीज को अप्रिशिएट करूंगा कि प्रियंका गांधी ने UTTAR PRADESH में 40% टिकट महिलाओं को देकर कीर्तिमान स्थापित किया।
निश्चित रूप से चरणबद्ध ढंग से हम और अधिक उन्हें शक्तिशाली करने के लिए।
हालांकि ये भी रिकॉर्ड कायम किया कि बहुत बड़ी तादाद में इनकी जमानतें भी जब्त हुई, लेकिन इन्होंने किया, वो जोखिम उठाया। मनीष सिंघवी, उत्तर।